नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। देखिए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा S S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, आज से हम वन लाइनर current affair की एक सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसका यह पहला वीडियो है। इसमें हम लोग जनवरी 2021 से लेकर अक्टूबर 2021 तक के current affairs को वन लाइनर के माध्यम से देखेंगे। और यह current affairs जो है, यह आपके आगामी exam UPSC R O R O, high court R O R O, A P S, U P P C L, B P S C आदि सभी exam को जो है यह कवर करेगा। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न लोग। मार्च अप्रैल 2021 के कुल कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव हुआ था? तो टोटल कुल पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुआ था मार्च अप्रैल 2021 में। इन राज्यों में पश्चिम बंगाल, असम, केरल, तमिलनाडु और पुदुचेरी जो है शामिल थे। अगला प्रश्न है, किस राज्य के विधान परिषद के गठन संबंधी प्रस्ताव पारित हुआ है? तो यह पश्चिम बंगाल में पारित हुआ है विधान परिषद के गठन संबंधी प्रस्ताव को। और वर्तमान में जो है कुल छह राज्यों में विधान परिषद है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक में जो है विधान परिषद वर्तमान में स्थापित है। अगला प्रश्न है, हाल ही में सहकारिता मंत्रालय का गठन किया गया है, इसके प्रथम मंत्री कौन बने हैं? तो वर्तमान में जो है गृह मंत्री अमित शाह जी हैं, इन्हें जो है सहकारिता मंत्रालय दिया गया है, इन्हीं के अधीन जो है सहकारिता मंत्रालय है। आइए तो अगला प्रश्न लोग, हाल ही में चर्चा में रही कुथिरन सुरंग किस राज्य में स्थित है? यह जो सुरंग है यह केरल राज्य में स्थित है। इससे एक प्रश्न बन सकता है आपकी परीक्षा में कि यह किस वन्यजीव अभ्यारण्य से होकर गुजरती है? तो यह सुरंग जो है यह पीची यह पीची वजहानी वन्यजीव अभ्यारण्य से गुजरती है। वजहानी जीव अभ्यारण्य से गुजरती है। और यह सुरंग जो है टोटल एक दशमलव छः किलोमीटर की है, कुथिरन सुरंग। और यह जो है केरल में स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रसाद परियोजना का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के शहर में किया गया है। तो प्रसाद परियोजना का उद्घाटन जो है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में किया गया है और इस परियोजना का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। किस राज्य की दो महिलाओं को राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह महिलाएँ जो है यह पश्चिम बंगाल की हैं और इन्हें जो है मधुर चटाइयाँ बनाने के लिए दिया गया है पुरस्कार। मधुर चटाइयाँ बनाने के पुरस्कार दिया गया है और मधुर चटाइयों को जो है जीआई टैग 2018 में प्रदान किया गया था। ये सभी फैक्ट आप लोग नोट करते चलिएगा क्योंकि परीक्षा में इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है, किस देश में ग्रैंड रेनेसा डैम बन रहा है? तो यह जो डैम है यह इथोपिया में बन रहा है और यह जो है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है और यह नील नदी पर बन रहा है। यह ब्लू नील नदी पर बन रहा है, ब्लू नील नदी पर बन रहा है। ग्रैंड रेनेसा डैम यह इथोपिया में बन रहा है और ब्लू नील नदी पर बन रहा है और यह अफ्रीका की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। अगला प्रश्न है, जीआई टैग प्राप्त भालिया गेहूँ की किस्म की पहली खेप किस राज्य से केन्या और श्रीलंका भेजी गई है? तो यह जो है गुजरात से भेजी गई है भालिया गेहूँ की किस्म को केन्या और श्रीलंका। अब बात करते हैं जीआई टैग की, तो इसे जो है जीआई टैग 2011 में दिया गया था भालिया गेहूँ को और यह जो है गुजरात से संबंधित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में चर्चा में रहा ना, नागालैंड के राजा मिर्चा को जीआई टैग कब प्रदान किया गया था? तो इसे जो है जीआई टैग 2008 में प्रदान किया गया था नागालैंड के रा, राजा मिर्चा को। और यह जो है विश्व की सबसे तीखी मिर्च है। अगला प्रश्न है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने कुल कितनी कलाकृतियों को भारत को वापस किया है? तो यह जो है चौदह कलाकृतियों को ऑस्ट्रेलिया ने भारत को वापस किया गया, वापस किया है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, विश्व का सबसे ऊँचा रेलवे आर्क ब्रिज कहाँ बनाया गया है? यह आर्क ब्रिज होगा, कहाँ बनाया गया है? तो यह जम्मू कश्मीर में विश्व का सबसे ऊँचा आर्क ब्रिज बना, आर्क ब्रिज बनाया गया है और यह जो है चिनाब नदी बनाया गया है, चिनाब नदी पर बनाया गया है। यह कुल तीन सौ उनसठ मीटर ऊँचा है और इसे जो है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन ने बनाया है। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन ने बनाया है। विश्व का सबसे ऊँचा आर्क ब्रिज जो है जम्मू कश्मीर में बनाया गया है। यह चिनाब नदी पर बना है और इसे जो है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन ने बनाया है। अगला प्रश्न है, धौलावीरा धौलावीरा भारत के विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। तो यह चालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है धौलावीरा। और वर्तमान में कुल चालीस विश्व धरोहर स्थल भारत में स्थित हैं, जिनमें से बत्तीस जो है सांस्कृतिक हैं सांस्कृतिक हैं, सात जो है प्राकृतिक हैं, सात प्राकृतिक हैं और एक जो है मिश्रित है। टोटल चालीस विश्व धरोहर स्थल भारत में हैं और धौलावीरा जो है ये भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है 2021 में कुंभ मेला किस राज्य में आयोजित किया गया था? तो यह जो है हरिद्वार में आयोजित किया गया था 2021 में कुंभ मेला। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कुंभ मेला चार जगह लगता है, प्रयागराज, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक। तो 2021 में जो है हरिद्वार में आयोजित किया गया था। चौरी चौरा कांड के 4 फरवरी 2021 को कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो चौरी चौरा कांड के 4 फरवरी 2021 को 100 वर्ष जो है पूरे हुए हैं। और यह घटना जो है यह 1922 में घटित हुई थी। चौरी चौरा कांड जो है 4 फरवरी 1922 घटी घटित हुई थी और इसके जो है 4 फरवरी 2021 को 100 साल पूरे हुए हैं। और यह घटना गुजरात, यह घटना जो है गोरखपुर में घटित हुई थी, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में घटित हुई थी। खेलो इंडिया 2021 किस राज्य में आयोजित होगा? तो इसका जो आयोजन होगा यह हरियाणा में होगा और यह जो है इसका चौथा संस्करण है। इससे पूर्व जो है 2020 का जो आयोजन है वह गुवाहाटी में हुआ था, गुवाहाटी में हुआ था। और 2021 का जो आयोजन होगा यह हरियाणा में होगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग, खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर यह नितिन गडकरी नितिन गडकरी जी हैं और वर्तमान में जो है यह केंद्रीय मंत्री हैं और इन्हें जो है सड़क परिवहन मंत्रालय दिया गया है नितिन गडकरी को। अगला प्रश्न है, भारत एफडीआई प्राप्तकर्ता की लिस्ट में किस स्थान पर है? तो इसमें जो है भारत को पांचवां स्थान प्राप्त हुआ है एफडीआई प्राप्तकर्ता में। पहला स्थान जो है अमेरिका को प्राप्त हुआ है एफडीआई प्राप्तकर्ता में।
अगला प्रश्न है, फोर्ब्स की अरबपतियों की लिस्ट में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? फोर्ब्स की अरबपतियों की लिस्ट में जो है जेफ बेजोस को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है और यह जो है लगातार चौथी बार चौथी बार इस लिस्ट में प्रथम स्थान पर स्थान प्राप्त किया है। और वहीं पे भारत के मुकेश अंबानी हैं, इन्हें जो दसवां स्थान प्राप्त हुआ है। मुकेश अंबानी को दसवां स्थान प्राप्त हुआ है। पहले स्थान पर जेफ बेजोस ही हैं और दसवें स्थान पर मुकेश अंबानी हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग, किस राज्य में एचएसबीसी की अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग इकाई का उद्घाटन किया गया है? तो यह गुजरात राज्य में एचएसबीसी की अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग इकाई का उद्घाटन किया गया है और यह जो है एक अंतर्राष्ट्रीय बैंक है। अगला प्रश्न है, पे योर कॉन्ट्रैक्ट मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो यह कोटक महिंद्रा बैंक ने जो है पे योर कॉन्ट्रैक्ट मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, पाँच लाख करोड़ रुपए पार करने वाला भारत का पहला म्यूचुअल फंड कौन बना है? तो यह एसबीआई म्यूचुअल फंड बना है, जिसने पाँच लाख पाँच लाख करोड़ रुपए पार करने वाला भारत का पहला म्यूचुअल फंड बना है। अगला प्रश्न है, किस बैंक ने दुकानदारों के लिए मर्चेंट स्टैक लॉन्च किया है? तो यह आईसीआईसीआई बैंक ने जो है दुकानदारों के लिए मर्चेंट स्टैक लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, मालदीव को कौन बैंक 400 मिलियन डॉलर प्रदान करेगा? तो एग्जिम बैंक जो है मालदीव को 400 मिलियन डॉलर प्रदान करेगा, मिलियन डॉलर रुपए जो है प्रदान करेगा। अगला प्रश्न है, सारागढ़ी की लड़ाई को 12 सितंबर 2021 को 124 वर्ष पूरा हुआ, यह युद्ध कब लड़ा गया था? तो सारा सारागढ़ी की जो लड़ाई हुई थी यह अठारह सौ सत्तानवे में लड़ा गया था और 12 सितंबर 2021 को इस लड़ाई के 124 वर्ष पूरा हुआ। दो साल के बच्चों का सामूहिक टीकाकरण शुरू करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो यह जो है कोविड के परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है, तो यह क्यूबा बना है दो साल के बच्चों का सामूहिक टीकाकरण वाला विश्व का पहला देश। और क्यूबा की राजधानी जो है वह हवाना है, हवाना, क्यूबा की राजधानी जो है वह हवाना है। इसकी जो पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम स्टडी फॉर एग्जाम में शेयर करूंगा, आप लोग इसे लेकर इसका रिवीजन कर लीजिएगा। यह इसका लिंक है, आप लोग इसको लेकर इसका रिवीजन कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।